नमस्कार, मेरा नाम है रविशंकर और आप देख रहे हैं Bihari news. driving licence के नियमों में बदलाव होने जा रहे हैं। अब नए तरीके से driving licence बनाया जाएगा। अगर आपकी भी उम्र 18 वर्ष से ऊपर है और आप भी वाहन चलाने के लिए driving licence बनवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है, क्योंकि 1 जुलाई से driving licence बनवाने के नियमों में बदलाव होने जा रहा है। केंद्र के तरफ से किए जा रहे बदलाव से driving licence बनवाना पहले के मुकाबले काफ़ी आसान हो जाएगा। नए नियम के लागू होने के बाद लोगों को पहले की तरह driving licence बनाने के लिए आरटीओ कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने होंगे। वहीं इस नियम के तहत driving licence बनाने के लिए आरटीओ कार्यालय जाकर आपको ड्राइविंग टेस्ट भी नहीं देना पड़ेगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो नए नियमों के अनुसार driving licence के लिए किसी मान्यता प्राप्त ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल में रजिस्ट्रेशन कराना होगा। उसके बाद उसी ड्राइविंग स्कूल से गाड़ी चलाने की ट्रेनिंग लेनी होगी। ट्रेनिंग पूरी होने के बाद ड्राइविंग स्कूल द्वारा एक टेस्ट लिया जाएगा। इस ड्राइविंग टेस्ट को पास करने वाले नागरिकों को एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। यह सर्टिफिकेट उसी ड्राइविंग स्कूल द्वारा जारी किया जाएगा। इस सर्टिफिकेट के आधार पर ही driving licence बनाया जा सकेगा। आपको बता दें कि संबंधित मंत्रालय द्वारा driving licence के लिए एक खास तरह के कोर्स को तैयार किया गया है। इसमें theory के साथ साथ practical की भी ट्रेनिंग दी जाएगी, ताकि मोटर ड्राइव करने की ट्रेनिंग लेने वाले लोगों को अच्छे से इसकी जानकारी मिल सके। इस कोर्स में नामांकन लेने वाले लोगों को चार सप्ताह तक light motor vehicle चलाने की ट्रेनिंग दी जाएगी। यह कोर्स 29 घंटों तक चलेगा। इस दौरान practical के लिए 21 घंटों का समय दिया जाएगा, जिसमें छात्रों को highway, शहर के सड़क, गांव के रास्ते पर गाड़ी चलाने की ट्रेनिंग दी जाएगी। साथ ही उन्हें वाहनों को reverse करने और पार्किंग करना भी सिखाया जाएगा। इस कोर्स में theory class की अवधि आठ घंटे होगी। वाहन चलाने की ट्रेनिंग लेने वाले नागरिकों को theory की जानकारी देना बहुत ज़रूरी है। इससे practical के दौरान ड्राइविंग से जुड़ी चीज़ों को समझने में आसानी हो जाएगी। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं highway मंत्रालय द्वारा 1 जुलाई 2022 से नए नियमों के लागू होने के बाद इस कोर्स की शुरुआत की जाएगी, जिसके बाद लोगों को driving licence बनाने के लिए भाग दौड़ से राहत मिल जाएगी। आज की इस खबर में बस इतना ही। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।